सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार, मैं प्रतिभा दीक्षित स्वागत करती हूँ आपका Saral Sanskrit Sugam Sanskrit पर। देखिए साथियों, आज का वीडियो अग्नि सूक्त से संबंधित है, agni devta से संबंधित है। हालांकि जो ऋग्वेद का ये अग्नि सूक्त है, प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त, इसका अध्ययन हम पूर्व में भी चैनल पर कर चुके हैं, लेकिन पिछली बार हमने जो अध्ययन किया था वो हमने किया था मंत्रों के अनुसार। हमने सारे मंत्रों का हिंदी अनुवाद देखा था, उनमें जो विशिष्ट बातें थी उनका अध्ययन हमने किया था। इस वीडियो के अंतर्गत हम अलग तरीके से अग्नि सूक्त का अध्ययन करेंगे। सूक्तों से जिस प्रकार के प्रश्न देखिए पूछे जाते हैं, दो तीन तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। या तो सूक्तों के मंडल क्रम पूछे जाते हैं कि कौन से मंडल का कौन सा सूक्त है, इस प्रकार के प्रश्न होते हैं जो कि बिल्कुल सामान्य प्रश्न हैं। दूसरे प्रकार के प्रश्न होते हैं इनके ऋषियों से संबंधित, जो कि बहुत ही सामान्य है। बहुत सेलेक्टेड जो सूक्त हैं, वैदिक सूक्त, वो आपके सिलेबस में होते हैं, तो इन प्रश्नों के उत्तरों को आप भली भांति सही कर सकते हैं अगर आप अपनी स्ट्रेटजी बनाकर सही तरीके से तैयारी कर रहे हैं। तो इनके ऋषियों को जो जो भी सूक्त आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित है उन्हें अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि इनसे संबंधित एक ना एक प्रश्न परीक्षा में देखने को अवश्य ही मिलता है। तीसरा, कुल कितने मंत्र सूक्त के अंतर्गत हैं और किस छंद में वो मंत्र लिखे गए हैं, ये ज्ञान भी आपको होना चाहिए। इसके अतिरिक्त जो देवता का स्वरूप है उससे संबंधित प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, या तो पर्यायवाची पूछ लिए जाते हैं देवताओं के कि किन किन नामों से उन्हें जाना जाता है, या फिर इन्होंने कोई विशिष्ट कार्य किए हैं, किसी विशेष कार्य के लिए ये विख्यात हैं, तो वो कार्य इनके पूछे जा सकते हैं। तो आज का ये जो वीडियो है इसमें हम अग्नि सूक्त, जो कि प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त है, इसके विषय में संपूर्ण एक अध्ययन कर लेंगे। अगर आपने मंत्र के अनुसार हमारे साथ पहले ही अग्नि सूक्त पढ़ रखा है तो ये आपका रिवीजन के लिए वीडियो होगा। इसके अतिरिक्त अगर आपने मंत्र वाला हमारा वीडियो नहीं पढ़ रखा है तो आपके लिए ये जो सूक्त है ये एक संपूर्ण वीडियो के रूप में काम करेगा। इस वीडियो से आपको एक पूरा खांचा क्लियर हो जाएगा agni devta के विषय में, अग्नि सूक्त के विषय में। तो आइए प्रारंभ करते हैं। लेकिन प्रारंभ करने से पहले अगर आपको पूरा वीडियो देखने के बाद ये पसंद आए तो आप इसे लाइक कर दें, अपने मित्रों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर कर दें। और अगर आप संस्कृत भाषा की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर हम बहुत सारी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। उसी क्रम में हमने सेकंड ग्रेड के संपूर्ण पाठ्यक्रम के अनुसार सारा सिलेबस पढ़ लिया है। फर्स्ट ग्रेड से संबंधित कक्षाएं चल रही हैं। इसके अतिरिक्त REET, M P TET, UP TET, NET, JRF इत्यादि परीक्षाओं में पूछे जाने वाले विषय भी हम समय समय पर पढ़ते रहे हैं। तो आप चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आगे जो भी वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए प्रारंभ करते हैं अग्नि सूक्त के विषय में। ये जो अग्नि सूक्त है ये ऋग्वेद के प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त है। ऋग्वेद का विभाजन दस मंडलों में किया गया है, ये विषय आप जानते होंगे। तो उसी ऋग्वेद के प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त अर्थात ऋग्वेद का प्रारंभ अग्नि सूक्त के साथ ही होता है। सबसे पहले वाला जो सूक्त है उसमें अग्नि देवता की स्तुति की गई है। वस्तुतः ये सूक्त क्या है? इनमें देवताओं की स्तुति की गई है, उनके कार्यों से संबंधित मंत्र दिए गए हैं, तो ये ही सूक्त के नाम से जाने जाते हैं। तो पहला जो सूक्त है उसमें अग्नि देवता की स्तुति की गई है, अग्नि देवता के गुण बताए गए हैं, विशेषण बताए गए हैं। तो पहला ये जो सूक्त है ऋग्वेद का प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त, ये अग्नि देवता से संबंधित है। इसके ऋषि कौन है? तो इसके ऋषि है मधुछंदा। देखिए, इस विषय में भी विद्यार्थी बहुत बार मुझसे प्रश्न पूछते हैं और उनको बहुत आशंका होती है, क्योंकि कई पुस्तकों में जो कि फेमस पुस्तकें हैं, गाइडों से जब बच्चे पढ़ते हैं तो इसी प्रकार की कंफ्यूजन होना स्वाभाविक है। और इसीलिए मैं बार बार आपको कहती हूँ कि आपके पास अगर बीए की पुस्तकें हैं, अगर एमए की पुस्तकें हैं, तो आप उन मूल पुस्तकों से अध्ययन कीजिए, क्योंकि गाइड में कुछ चीज़ें गलत भी हो सकती हैं और उससे आपका पूरा कॉन्सेप्ट गलत हो सकता है। तो अगर इसके ऋषि की बात करें तो इसके ऋषि हैं मधुछंदा, जो कि विश्वामित्र के पुत्र हैं, जिनको वैश्वामित्र कहा गया है। तो वैश्वामित्र कहे जाने के कारण कुछ पुस्तकों में इसको गलत तरीके से समझ लिया गया है। वस्तुतः वैश्वामित्र का मतलब है विश्वामित्र का पुत्र। तो विश्वामित्र के पुत्र कौन है? मधुछंदा। लेकिन इस वैश्वामित्र पद को देखकर कई पुस्तकों में इसके ऋषि के रूप में विश्वामित्र को लिखा गया है, जो कि सही नहीं है। तो आप इस बात को हंड्रेड प्रतिशत सत्य मानकर लिख लीजिए, याद कर लीजिए और कोई कंफ्यूजन मत रखिए कि अग्नि सूक्त जो कि प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त है, इसके देवता, इसके ऋषि मधुछंदा हैं। इसके छंद की बात करें, अब कुल इसमें नौ मंत्र हैं। नौ मंत्रों के अंतर्गत अग्नि देवता की स्तुति की गई है और ये जो मंत्र हैं ये गायत्री छंद के अंतर्गत लिखे गए हैं।
अग्नि देवता के पर्यायवाची की अगर हम बात करें तो बहुत सारे पर्यायवाची अग्नि देवता के लिए प्रयुक्त किए गए हैं। देखिए, पर्यायवाची याद करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि सबसे पहली बात आपको उस देवता के स्वरूप के विषय में थोड़ा सा ज्ञान होना आवश्यक है। किस प्रकार के स्वरूप वाला वो देवता है, क्या क्या वो कार्य करता है, उसके द्वारा क्या क्या किया जाता है। तो अगर आपको इस तरह से स्वरूप देवता का पता होगा तो पर्यायवाची उनकी विशेषताओं से संबंधित ही होते हैं, तो अगर आप भूल भी गए तो आप परीक्षा में प्रश्न सही कर पाएंगे। दूसरी बात पर्यायवाचियों के संबंध में ये है कि कभी भी आप केवल रटिए मत कि अग्नि को पुरोहित कहा जाता है, अग्नि को ऋत्विक कहा जाता है, अग्नि को होता कहा जाता है। आप इनका अर्थ भी समझिए, क्योंकि अर्थ समझने से आप कनेक्ट कर पाएंगे पर्यायवाची को देवता के साथ और फिर आप इसको कभी नहीं भूलेंगे। तो बात करते हैं हम अग्नि के पर्यायवाचियों की। तो अग्नि को पुरोहित कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? देखिए, यज्ञ जब भी हम करते हैं तो अग्नि देवता की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। यज्ञ करने के लिए हमको अग्नि की आवश्यकता होती है। तो यज्ञ से संबंधित जितने भी शब्दावली हैं वो सब अग्नि से रिलेटेड हैं। जैसे पुरोहित हो जाएगा, होता हो जाएगा, ऋत्विक हो जाएगा, ये सब यज्ञ से संबंधित है, यज्ञ को करने वाले हैं। तो ये सब किसके पर्यायवाची के रूप में होंगे? ये होंगे अग्नि के पर्यायवाची के रूप में। दूसरा, जो अग्निदेव हैं वो क्या करते हैं, वो जब हम यज्ञ में कभी हविष्यान्न डालते हैं, हवि देते हैं, तो वो उस हविष हवि को अन्य देवताओं तक पहुंचाते हैं। मान लीजिए हमें किसी और देवता तक, अपनी वरुण देव तक पहुंचानी है, तो भी हम अग्नि के माध्यम से अपनी हवि को पहुंचाते हैं। तो ये देवों में देव भी कहे गए हैं, आप इस तरह से मान सकते हैं। तो क्या क्या इनके पर्यायवाची है? पुरोहितः, ऋत्विक, देव, होता। होता इनको क्यों कहा जाता है? वही क्योंकि ये यजमान के रूप में होते हैं, यज्ञ से संबंधित होते हैं, तो ये कहलाते हैं होता। रत्न धातमः, रत्न धातम अर्थात रत्न प्रदान करने वाले, तो इनको रत्न धातमः कहा जाता है। सत्य कहा जाता है, ये ही संपूर्ण सत्य है। चित्र श्रवस्तमः, भिन्न भिन्न लोगों के द्वारा इनकी स्तुति सुनी जाती है, गाई जाती है, तो इस रूप में ये चित्र श्रवस्तमः कहलाते हैं। कवि क्रतु ये कहलाते हैं। कवि क्रतु का क्या तात्पर्य है? क्रांत प्रज्ञ अर्थात असाधारण प्रज्ञा वाले, ऐसे देवता जिनकी बुद्धि असाधारण है वो कवि क्रतु के नाम से जाने जाते हैं और वो है अग्निदेव। इनको अंगिर भी कहा जाता है। अंगिर का तात्पर्य अंगार, तो अंगारे आपने देखे होंगे अग्नि में कैसे होते हैं, तो इस कारण इनको अंगिरह भी कहा जाता है। दोषावस्तः कहा जाता है। दोषावस्तः दोषों का हरण कर लेते हैं, रात्रि को प्रकाश में बदल देते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं? दोषावस्तः।
राजंतम भी इनको कहा जाता है। राजंतम का तात्पर्य है चमकने वाले, क्योंकि ये अग्नि है तो दूर से ही चमकते हुए दिखाई देते हैं, तो ये राजंतम के रूप में विख्यात हैं। इसके अतिरिक्त इनको अध्वराणाम गोपा भी कहा जाता है। अध्वराणाम गोपा जो कि अध्वर हिंसा रहित यज्ञ के रक्षक हैं, तो यज्ञ के रक्षक के रूप में अग्नि देवता को जाना जाता है। तो क्या क्या इनके विशेषण हो गए? पुरोहित, ऋत्विक, देव, होता, रत्नधात्मः, सत्य, चित्रश्रवस्तमः, कविक्रतुः, अंगिरः, दोसावस्तः और राजंतम अध्वराणाम गोपा। तो ये हो जाएंगे अग्निदेव के पर्यायवाची। अब अग्निदेव की विशेषताओं की बात करें, इनके स्वरूप के विषय में अगर बात करें तो क्या क्या इनकी विशेषताएं हैं, किस प्रकार के स्वरूप वाले अग्निदेव हैं। तो सबसे पहली बात इनके विषय में ये है कि पूर्वे भी ऋषि भी इड्यो नूतनई उत, और ये पंक्ति बहुत बार परीक्षा में पूछी गई है, बार बार पूछी जाती है कि ऐसा किसके विषय में कहा गया है या ये कौन से देव हैं। तो पूर्वे भी ऋषि भी, जो आदि प्राचीन ऋषियों के द्वारा अंगिरा, भृगु इत्यादि जो प्राचीन ऋषि हैं उनके द्वारा पूज्य हैं, और जो नूतनई विश्वामित्र इत्यादि जो नवीन ऋषि हैं उनके द्वारा जो स्तुत्य हैं, ऐसे देव कौन हैं? ऐसे देव हैं अग्निदेव। दूसरा, पोषमेव दिवे दिवे यशसम वीरवत्तमम रईम अग्निना अश्नवत। तो यहाँ पर आपको खालिस्तान देकर पूछा जा सकता है कि यजमान को नित्य वर्धनशील, यशस्करी और पुत्रादि से युक्त धन देने वाले कौन से देवता हैं? तो ऐसे देव हैं अग्निदेव। तो आपको ध्यान रखना है, पोषम दिव पोषम एव दिवे दिवे प्रतिदिन बढ़ने वाले, यशसम यश से युक्त, वीरवत्तमम और वीर पुत्रादि से युक्त, रईम जो धन को देते हैं, ऐसे कौन है? वो है अग्निदेव। तीसरा है यम यज्ञम अध्वरम विश्वतः परिभूरसी, जो अध्वर यज्ञ को, अध्वर का तात्पर्य क्या है? हिंसा रहित यज्ञ को चारों तरफ से घेरने वाले हैं, चारों तरफ से जो व्याप्त करते हैं हिंसा रहित यज्ञ को, अर्थात जो यज्ञ के रक्षक हैं, ऐसे कौन हैं? ऐसे हैं अग्निदेव। तो ये अग्नि देवता का स्वरूप है कि वो अध्वरम यज्ञ को, अध्वर यज्ञ को चारों ओर से व्याप्त करते हैं। चौथा है देवो देवे भी आगमत। ये भी कई बार पंक्ति देकर पूछा जाता है कि ऐसे कौन हैं जो हविष्यान्य को देवों तक पहुंचाने वाले या देवों के आवाता है, जो देवों के साथ यहाँ आए, ऐसी जिनसे प्रार्थना की गई है, ऐसे कौन देव हैं? तो ऐसे हैं अग्निदेव। देखिए यहाँ पर जो मैंने संस्कृत मंत्र लिखे हैं, जो कि त्यों आप इनको याद रख पाएँ तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा, क्योंकि ये पंक्तियाँ सीधी सीधी परीक्षा में दी जाती हैं और पूछा जाता है कि ये कौन से देवता से संबंधित है या कौन से देवता के विषय में ऐसा कहा गया है या इस प्रकार के स्वरूप वाले कौन से देवता हैं। तो अगर आप इन पंक्तियों को याद रखेंगे तो आप आराम से बता पाएंगे कि ये किस देवता के विषय में कहा गया है। यदंग दाशुषे त्वम अग्ने भद्रम करिष्यसि। कैसे है वो अग्निदेव? वो हवि प्रदाता, दाशुषे हवि प्रदाता, जो हवि देने वाले हैं उस यजमान का कल्याण करने वाले हैं। तो यजमान का कल्याण करने वाले कौन हैं? वो है अग्निदेव। इसके अतिरिक्त वर्तमानम स्वेदमे, यज्ञशाला रूपी अपने घर में बढ़ने वाले हैं। तो ऐसा स्वरूप किसका है जो कि अपने घर में ही बढ़ते हैं? स्वेदम द्वमे वर्धमानम स्वरूप वाले कौन से देवता हैं? वो है अग्निदेव। स नः पितेव सूनवे अग्नि सुपायनो भव। अब यहाँ पर खाली स्थान देकर आपसे पूछा जा सकता है कि कैस किस देवता के विषय में कहा गया है कि हमें वो जैसे पिता सुलभ होते हैं पुत्र को, इसी प्रकार ये देव भी हमें सुलभता से प्राप्त हों। तो यहाँ पर खाली स्थान देकर आपसे पूछा जा सकता है कि किस देवता के विषय में ऐसा कहा गया है, तो ये कहा गया है अग्नि देवता के विषय में। तो इन्हें आप याद रखिए। तो इस तरीके से आप इन पाँच छः जो यहाँ पर मैंने मंत्र दिए हैं इनको याद कर लीजिए अच्छे से, इनके पर्यायवाची, ऋषि, देवता, मंत्र, संख्या, इसके अतिरिक्त छंद, इन सभी बातों को अच्छे से याद कर लीजिए। तो आपका जो प्रश्न है परीक्षा में अग्नि देवता से संबंधित, अग्नि सूक्त से संबंधित, वो कभी भी गलत नहीं होगा। इसके अतिरिक्त अगर आप डिटेल में मंत्रशः पढ़ना चाहते हैं तो आप RPSC 2nd grade नामक प्लेलिस्ट से देख सकते हैं अग्नि सूक्तों को, या फिर आप वैदिक साहित्य नामक प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। वहाँ पर आपको अग्नि सूक्त से संबंधित वीडियो मिलेगा जिसमें हमने मंत्रशः एक एक मंत्र का हिंदी, एक एक पद का हिंदी अर्थ समझकर हमने अध्ययन किया है। तो अग्नि देवता का संपूर्ण स्वरूप हमने समझ लिया है। इस वीडियो को यहीं पे हम समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए और लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहिए। धन्यवाद।